यूपी से रायपुर आये एक परिवार के लाज़ के लिए राजधानी में कली मशक्कत का सामना करना पड़ रहा है दरसल ये परिवार अपने छोटे तीन महीने के बच्चे के आपरेशन के लिए सत्तिसाई हॉस्पिटल गए थे मगर कुर्णा की वरे से अस्पताल में बच्चे को एडमिट नहीं किया गया अब ये परिवार निराश होकर वापिस कर लोट आया है लॉक्डाउन के वज़ा से जो दूसरे मरीज हैं वो भी बहुत परिशान हो रहे हैं एक परिवार हमारे साथ है इस वक्त जो उत्तरवदेश चित्रपूर से आया हुआ है छोटा बच्चा इनके साथ है हार्ट में बच्चे के दिक्कत बताई जा रही है और इलाज करवान के लिए पहुंचे यहां पर लेकिन बता रहे हैं कि फिराल कोरोना की वज़ा से उनको एड्मिट करने से मना किया जा रहा है उनके पिता साथ में क्या दिक्कत है बच्चे को सब्सक्राइब प्रॉब्लम है इलावाद में इनको रिफर किये हैं कि जल्द जल्द आप इनका स frames पिइनलों को नहीं लेता यह कहकं कर लिए शर पहली बताएँंगे कि क्या करना क्या नहीं करना के वहाँ से पर्मिशन वमगर गई थी और मेरे पास कागज से रिफार के शारे डांकुमेंट्स थे तो अम लोग यह तक आगा तो वहां डॉक्टर से जल्दी जाएं उन्होंने कहा तक आप जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी आप इनको दिखा लीजेगा कि अब आप लोग के पास क्या किया गया था उन्होंने लिया नहीं है और भी मेरे पास कागज से डांकुमेंट्स क्या कर रहे हैं कुछ आप लोग पास ऑप्षन है शर अगर कुछ नहीं होगा तो घर वापस जाएंगे देखेंगे लाग डाउन का इंतिजार करेंगे देखेंगे बच्चे को लेकि इतने दूर से यहां पर पहुंचे हैं और सबते साही हॉस्पिटल में अब कुरूना की वज़े से कहा जा रहा कि एडमिशन नहीं हो पाएगा और बड़ी बिकट देखेंगे बच्चे को अर्जेंट बेसिस पर कहा गया था यहां पर रिफर बड़ची कोरीची को किए को एड़ उन है बड़ कर अज़ेखेंगे तेखेंगे चेक मैंक्या द pitched देखेंगे लिए मतेरे लिए देखेंगें और मिनोंगे लेगा यहां रिखेंगेंगे लिया थाएंगे में अब़ विवगा है कर दो था शतने हैं आ बड़़े लिजएक